तो जो लोग गायत्री मंत्र जाप नहीं कर सकते हैं क्या वो गायत्री मंत्र लिखेंगे तो उनको उतना ही लाव मिलेगा गायत्री मंत्र लिखने के क्या लाव है पंडित जी ये भी माई दर्शकों को बताईए देखिए जिन लोगों को कोई उपरी बाधा है, भूत प्रेत पिशाज की बाधा है, तंत्र मंत्र की बाधा है और सारे उपाय सारे तिर्थ आपने कर लिये हैं लेकिन सफलता नहीं मिली है। तो आपको चाहिए कि एक अच्छे से साधे रजिस्टर पर लाल कलम से या नीले रंकी कलम से आप गायत्री मंत्र को सुध्ध सुध्ध लिखना सुरू कर दीजिए। जिस दिन ये मंत्र आपका 24,000 पूरा हो जाएगा उस दिन आपके ऊपर के सारे अभिजार और सारी तंत्र क्रिया समाप्त हो जाएगी। मंत्र जाप की तूला में मंत्र लेखन का फल सवगुना जादा है क्योंकि मंत्र लेखन में आख, मन, हाथ और मस्तिस्क रम जाते हैं जिससे चित एकागर हो जाता है और एकागरता बढ़ती चली जाती है। जिस सस्थान पर वैटकर व्यक्ति हर रोज मंत्र लिखता है, वहाँ एक सुक्ष्प सक्ति के प्रभाव से एक सकारात्मक और दिब्यवाता वरण बन जाता है, जो व्यक्ति को साधना के छित्र में सफलता प्राप्ती की तरफ अग्रसर करता है। मंत्र लेखन से चिंटायें खत्म होती है, मंत्र सांत रहता है, मंत्र योग का ये तरीका मंत्र जब की तूलना में ज्यादा फायदे मंद है। इसलिए मंत्र का लेखन अपने आप में अज्वतिय बिधा है, इसमें कोई संदेह नहीं है। जैमाविंदिवासनी।